विद्यार्थियों, आज हम नवीन विषय का अध्ययन करेंगे और आज का हमारा विषय है विद्यार्थियों संकेताधारितं संवादलेखनम्। सर्वप्रथम विद्यार्थियों हम इसके विषय में जानेंगे और फिर हम जानेंगे कि हमें प्रश्न पत्र के अंतर्गत संकेत आधारित संवाद लेखन किस प्रकार से हल करना है। चलिए विद्यार्थियों, सर्वप्रथम हम जानते हैं कि प्रश्न पत्र में वार्तालाप अथवा संवाद संबंधी एक प्रश्न पूछा जाएगा। वार्तालाप संवाद पूर्ण रूप से मानसिक स्तर पर निर्भर होगा। अब विद्यार्थियों जो वार्तालाप है वह किस पर निर्भर होगा? वह मानसिक स्तर पर निर्भर होगा। अब वार्तालाप किन के मध्य होती है? दो लोगों के मध्य होगी। तो विद्यार्थियों वह जो वार्तालाप होगी, वह जो संवाद होगा, उसी संवाद पर आधारित हमारा प्रश्न होगा। इस प्रश्न का उद्देश्य संस्कृत में हमारे संभाषण क्षमता को प्रेरित करना एवं मूल्यांकन करना है। अब विद्यार्थियों ये जो प्रश्न है उस प्रश्न का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है कि हमारी संस्कृत भाषा के अंतर्गत जो संभाषण कौशल है उसकी योग्यता को परखना या उसका मूल्यांकन करना, और दूसरा है विद्यार्थियों उस संभाषण क्षमता को प्रेरित करना भी इस प्रश्न का उद्देश्य है। आगे है विद्यार्थियों, ताकि संस्कृत के माध्यम से वार्तालाप अथवा संवाद करने में हम सक्षम हो सकें और अपने भावों को संस्कृत में व्यक्त कर सकें। अब विद्यार्थियों ये जो प्रश्न है उस प्रश्न को एक उद्देश्य से यहाँ पर प्रतिस्थापित किया गया है और वह उद्देश्य क्या है विद्यार्थियों? ताकि हम संस्कृत के माध्यम से वार्तालाप करने में सक्षम हो सके और जो अपने भाव हैं, अंतर्निहित भाव है, उनको संस्कृत भाषा के माध्यम से अभिव्यक्त कर सके। आगे की ओर बढ़ते हैं। देखिए विद्यार्थियों, वार्तालाप अथवा संवाद का प्रश्न पूर्ण रूपेण संस्कृत में पूछा जाएगा। अब विद्यार्थियों प्रश्न पत्र के अंतर्गत जो प्रश्न है वह प्रश्न किस प्रकार से पूछा जाएगा उसके विषय में यहाँ पर बताया गया है। कहा गया है कि वार्तालाप अथवा संवाद का प्रश्न पूर्ण रूप से संस्कृत में पूछा जाएगा। वह किस भाषा के अंतर्गत पूछा जाएगा? संस्कृत भाषा के अंतर्गत पूछा जाएगा तथा उत्तर भी संस्कृत में ही अपेक्षित है। अब प्रश्न यदि अगर संस्कृत भाषा के अंतर्गत पूछा गया है तो वहां पर उत्तर भी किसके अंतर्गत होगा? संस्कृत भाषा के अंतर्गत ही होगा। अर्थात वार्तालाप या संवाद को संस्कृत में ही लिखना है। संवाद अथवा वार्तालाप दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य होता है। इसकी दो प्रमुख शैलियां हैं। अब विद्यार्थियों संवाद अथवा वार्तालाप दो या दो से अधिक लोगों के मध्य होगा। वह किस प्रकार से हो सकता है? देखिए, गुरु अथवा शिष्य के मध्य होगा, पिता या पुत्र के मध्य होगा, माता पुत्री के मध्य होगा, या किसी बाहरी व्यक्ति या फिर दो लोगों के मध्य होगा। तो विद्यार्थियों यहाँ पर बताया गया है कि यह जो संवाद अथवा वार्तालाप है वह दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य होगा। अब यहाँ पर बताया गया कि इसकी दो प्रमुख शैलियां हैं। वह शैलियां क्या क्या है? प्रश्नात्मक संवाद और आदेशात्मक संवाद। अब विद्यार्थियों यहाँ पर तो जो दो शैली बताई गई है उन दोनों शैलियों के जो हमें प्रत्युत्तर है वह हमें उसी प्रकार से प्रदान करने हैं। आगे की ओर बढ़ते हैं विद्यार्थियों।
संवाद में उत्तर सदैव ही प्रश्नानुसार होने चाहिए। अब जो संवाद है विद्यार्थियों, उस संवाद का जो प्रत्युत्तर है जो हमें देना है वह किसके अनुसार होगा? प्रश्न के अनुसार ही होगा। अब विद्यार्थियों, जिस शैली और वाच्य में प्रश्न पूछा गया हो उसी शैली और वाच्य में उत्तर दिया जाना चाहिए। जिस शैली में प्रश्न किया जा रहा है उसी शैली में हमें उत्तर देना है। वह किस प्रकार से होगा? देखिए विद्यार्थियों, शैली के साथ साथ हमें क्या ध्यान रखना है? वाच्य। यदि अगर मान लो कि हमें प्रश्न कर्तृवाच्य के अंतर्गत पूछा जा रहा है तो हमें उत्तर भी कर्तृवाच्य के अंतर्गत देना है। यदि अगर हमें प्रश्न कर्मवाच्य के अंतर्गत पूछा जा रहा है तो हमें उत्तर भी कर्मवाच्य के अंतर्गत ही प्रदान करना है। देखिए विद्यार्थियों, आगे है संवाद में निपुणता प्राप्त करने के लिए प्रश्नोत्तर निर्माण का अभ्यास होना चाहिए, साथ ही परस्पर संभाषण का अभ्यास भी करना चाहिए। अब विद्यार्थियों, इसके लिए हमें निपुणता प्राप्त करने के लिए क्या करना होगा? हमें प्रश्नोत्तर निर्माण का अभ्यास होना चाहिए। उसके अलावा हमें जो परस्पर संभाषण है उसका भी अभ्यास होना चाहिए इन प्रश्नों को हल करने के लिए। उसके अलावा विद्यार्थियों, इस प्रश्न को अच्छी तरह हल करने के लिए हमें निम्नलिखित बातें ध्यान में रखनी चाहिए। अब वो बातें बताई जा रही है जिन्हें हमें ध्यान में रखना है ताकि उनसे हम इन प्रश्नों को हल कर सके। देखिए विद्यार्थियों, सर्वप्रथम हमें पूरे संवाद को ध्यान से पढ़ना चाहिए। जो संवाद दिया हुआ है उस संवाद को हमें क्या करना चाहिए? सर्वप्रथम ध्यान से उसका अध्ययन करना चाहिए। हमें प्रथम प्रश्न का उत्तर लिखने से पहले दूसरे प्रश्न को अवश्य पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि संवाद में प्रश्नों के उत्तर प्रायः क्या है विद्यार्थियों, अगले प्रश्न के अंदर ही मिल जाते हैं। अब विद्यार्थियों, उन्होंने बताया कि हमें जो प्रथम प्रश्न है उसका उत्तर लिखने से पूर्व जो अगला प्रश्न है उसके को हमें क्या करना चाहिए, पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जो प्रथम प्रश्न है उसका उत्तर द्वितीय प्रश्न के अंतर्गत समाहित होता है। इसलिए यहाँ पर बताया गया है कि प्रथम प्रश्न का उत्तर लिखने से पूर्व हमें दूसरे प्रश्न को अवश्य पढ़ लेना चाहिए। उत्तर देते समय वाक्य को लंबा नहीं रखना चाहिए। अब जो हमें उत्तर प्रदान कर रहे हैं तो हमें उत्तर के समय जो हमारा वाक्य है उसको हमें संक्षिप्त ही रखना चाहिए। उसके अलावा है विद्यार्थियों, उत्तर प्रश्न के अनुसार ही होने होना चाहिए, अर्थात अपेक्षित उत्तर ही होना चाहिए। अगला है, संवाद लेखन में लिंग वचन का ध्यान रखना अत्यंत आवश्यक है। अब विद्यार्थी, जब हम संवाद लेखन कर रहे होते हैं तो हमें लिंग वचन का हमें ध्यान रखना चाहिए। उसके अलावा है, यदि संवाद बड़े और छोटे व्यक्ति के मध्य हो तो छोटे व्यक्ति का संवाद आज्ञात्मक नहीं होना चाहिए। या आप विद्यार्थियों, जब हम संवाद लिख रहे होते हैं तो संवाद बड़े व छोटों के मध्य भी हो सकता है, तो उस समय हमें ध्यान रखना चाहिए कि विद्यार्थियों कि जो छोटे व्यक्ति है उसका संवाद आज्ञात्मक नहीं हो, क्योंकि वह संवाद किससे हो रहा है, उससे बड़े से हो रहा है। तो हमें वहां पर जो छोटा व्यक्ति है, उसका जो संवाद है वह हमें आज्ञात्मक नहीं रखना है। उसके अलावा विद्यार्थियों, वार्तालाप के काल का ध्यान भी रखना चाहिए, आवश्यक है। तो विद्यार्थियों, जो वार्तालाप की जा रही है उस वार्तालाप के दौरान यदि अगर वार्तालाप वर्तमान काल में है तो हमें उत्तर भी वर्तमान काल में देना है। वार्तालाप यदि अगर भूतकाल में है तो हमें उत्तर भी भूतकाल में देना है। वार्तालाप यदि अगर भविष्य के विषय में की जा रही है तो हमें प्रत्युत्तर भी भविष्य के विषय में ही करना है। आगे है विद्यार्थियों कि हमें मंजूषा में दिए गए शब्दों के चयन के समय कर्ता, क्रिया, संज्ञा, सर्वनाम तथा विशेषण, विशेष्य आदि के आदि के समुचित समन्वय को भी ध्यान में अवश्य रखना चाहिए। अब विद्यार्थी यहाँ पर प्रश्न की प्रकृति के विषय में बता रहे हैं कि प्रश्न के अंतर्गत यदि अगर मंजूषा दी हुई है और मंजूषा के अंतर्गत कुछ पद दिए हुए हैं तो उन पदों के चयन के समय हमें क्या सावधानी रखनी है। तो उन्होंने बताया कि उस समय हमें कर्ता, क्रिया, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, विशेष्य आदि के समुचित समन्वय को भी हमें ध्यान में रखना आवश्यक है। मंजूषा के शब्दों को ध्यानपूर्वक पढ़कर ही प्रयोग करना चाहिए। अब मंजूषा के अंतर्गत जो पद दिए हुए हैं उन पदों को हम ध्यान से पढ़ें और ध्यान से पढ़कर ही उनका प्रत्युत्तर प्रदान करें। आगे है विद्यार्थियों, आदेशात्मक संवाद में उत्तर प्रायः वर्तमान काल या भूतकाल में होते हैं, अतः तदनुसार ही उत्तर देना चाहिए। जो आदेशात्मक संवाद है उस संवाद के अंतर्गत विद्यार्थियों जो उत्तर है वह प्राय वर्तमान काल या भूतकाल में होते हैं, अतः तदनुसार ही हमें उत्तर प्रदान करना चाहिए। अब विद्यार्थियों हम हमने जो संवाद है उसके विषय में अध्ययन किया, किस प्रकार से हमें प्रत्युत्तर प्रदान करना है उसके विषय में भी हमने अध्ययन किया है। अब विद्यार्थियों हम संवाद की ओर अग्रसर होते हैं और उदाहरण के माध्यम से उसे समझने का प्रयास करते हैं। देखिए विद्यार्थियों, हमारे सम्मुख प्रश्न क्या है, मंजूषातः उपरि उपयुक्त पदानि गृहीत्वा पुत्रस्य अध्ययन विषये पिता पुत्रयोः संवादं पूरयत। मंजूषातः मंजूषा से उपयुक्त पदानि गृहीत्वा उपयुक्त पदों को ग्रहण करके पुत्रस्य अध्ययन विषय, पुत्र के अध्ययन के विषय में पिता पुत्र के संवाद को पूरा करो, यह हमारा प्रश्न है। अब विद्यार्थी मंजूषा दी हुई है, सर्वप्रथम हमें क्या करना है, मंजूषा के अंतर्गत जो पद दिए हुए हैं उन पदों को अध्ययन करना है, उनको समझना है और उसके उपरांत ही हमें प्रश्न की ओर अग्रसर होना है। देखिए क्या क्या पद है, अध्यापक अध्यापक, विषये विषय में, गणिते गणित में, व्यवस्थाम व्यवस्था, स्थानां स्थानांतरणम स्थानांतरण, अध्ययनम अध्ययन, समीचीनम ठीक, काठिन्यम काठिन्य। इस प्रकार से ये हमारे पद हैं। अब विद्यार्थियों हम आगे जो प्रश्न है उसकी ओर अग्रसर होते हैं। अब विद्यार्थी हमारे पास में प्रश्न यहाँ पर है, संवाद यहाँ पर है और जो मंजूषा के अंतर्गत जो पद दिए हुए हैं वह पद यहाँ पर है। सर्वप्रथम हमें क्या करना है, जो संवाद है उसका अध्ययन करना है और जहां पर जो रिक्त स्थान है उस रिक्त स्थान को हमें जो मंजूषा है उसके अंतर्गत जो पद दिए हुए हैं उन पदों को सम्यक प्रकार से चुनकर वहां पर लिखना है। देखिए विद्यार्थी सर्वप्रथम क्या है, पिता, रमेश संबोधक है विद्यार्थियों, रमेश तव कथम प्रचलति, रमेश तुम्हारा किस प्रकार चल रहा है। अब वहां पर प्रश्न पूछा जा रहा है कि किस प्रकार चल रहा है, तो विद्यार्थियों वहां पर क्या चलेगा, तो यहां पर हम मंजूषा के अंतर्गत देखते हैं तो विद्यार्थियों क्या होगा, अध्ययनम। तो विद्यार्थियों उत्तर क्या लिखेंगे हम, रमेश तव अध्ययनम, रमेश तुम्हारा अध्ययन किस प्रकार चल रहा है। आगे है रमेश हे पिता अध्ययनम तु। अब देखिए विद्यार्थियों, यदि अगर हम प्रथम जो हमारा वाक्य है उसको हम अध्ययन करने के उपरांत या उसको उत्तर प्रदान करने से पहले यदि अगर हम द्वितीय वाक्य का अध्ययन करते हैं तो हमें पता चलता है कि यहाँ पर अध्ययनम लिखा हुआ है। तो इससे क्या तात्पर्य हुआ, यदि अगर हम उसको उत्तर प्रदान करने से पूर्व यदि अगर इसका अध्ययन करते तो हमें उत्तर पहले ही प्राप्त हो जाता। देखिए, हे पिता अध्ययनम तु प्रचलति, हे पिता अध्ययन तो चल रहा है। अब अध्ययन कैसा चल रहा होगा, या तो अच्छा चल रहा होगा या बुरा चल रहा होगा। तो उन्होंने बताया समीचीनम। क्या उत्तर होगा विद्यार्थियों यहां पर, समीचीनम। देखिए क्या लिखा हुआ है, समीचीनम। इसकी जगह यदि अगर हम दूसरा पद प्रयुक्त करते तो क्या होगा, सम्यक प्रचलति, ठीक चल रहा है। तो हे पिता अध्ययनम तो समीचीनम प्रचलति। आगे है पिता कोपि विषयः एतादृशः अस्ति यस्मिन् त्वम् अनुभवसि। पिता पूछ रहा है कि कोई भी विषय एतादृश अस्ति, इस प्रकार का है, यस्मिन जिसमें त्वम तुम अनुभवसी अनुभव कर रहे हो। अब क्या अनुभव कर रहे हो वहां पर, तो विद्यार्थियों यहां पर पूछा जा रहा है कि ऐसा कोई विषय है जिसके अंदर तुम अनुभव कर रहे हो। अब या तो उसमें सरलता अनुभव कर रहा होगा या उसमें काठिन्यता का अनुभव कर रहा होगा। तो अब हमारे पास में यहां पर पद क्या है विद्यार्थियों, काठिन्यम। तो अब हमें उत्तर क्या देंगे इसका, काठिन्यम, काठिन्यम। ठीक है। आगे है विद्यार्थियों रमेश आम मम स्थिति सम्यक नास्ति, हाँ मेरी स्थिति ठीक नहीं है। अब विद्यार्थियों वह किसी विषय के अंतर्गत काठिन्यता का अनुभव कर रहा है और आगे बता रहा है कि मेरी स्थिति ठीक नहीं है। अब किसके अंदर ठीक नहीं है विद्यार्थियों, यहाँ पर कोई विषय है वह क्या है, गणित। तो यहाँ पर उत्तर क्या होगा, गणिते। क्या लिखा, रमेश आम गणिते मम स्थिति सम्यक नास्ति, हाँ गणित में मेरी स्थिति ठीक नहीं है। आगे है यतो ही अस्माकं विद्यालये इदानीं गणितस्य नास्ति, क्योंकि हमारे विद्यालय में अभी गणित का नहीं है। गणित का क्या होता है विद्यार्थी, अध्यापक होता है। तो हमारा उत्तर क्या होगा, अध्यापकः। हम इसको लिख देंगे अध्यापकः।
ठीक है, अब आगे की ओर बढ़ते हैं विद्यार्थियों हम। देखिए आगे हमारे पास में क्या है, पिता त्वम पूर्वं तु माम अस्मिन्, रिक्त स्थान है, न उक्तवान। त्वम तुमने तो पहले मुझे इस, और आगे क्या है, न उक्तवान, नहीं कहा, तो क्या होगा, इस विषय में नहीं कहा है, तो क्या लिखेंगे विद्यार्थियों, विषये, तुमने पहले मुझे इस विषय में नहीं कहा। त्वं पूर्वं तु माम अस्मिन् विषये न उक्तवान्। रमेशः पूर्वं तु अध्यापक महोदयः आसीत्, परम एकमासात् पूर्वमेव तस्य अन्यत्र अभवत्। अब विद्यार्थियों पूर्वं तु अध्यापक महोदय आसीत्, पहले तो अध्यापक महोदय थे, परंतु एक महीने से पहले ही या एक महीने के पहले ही उनका रिक्त स्थान है अन्यत्र हो गया। अब अन्यत्र क्या होगा, स्थानांतरण, क्योंकि हमारे पास में पद है तो स्थानांतरणम हम यहां पर लिख देंगे विद्यार्थियों, स्थानांतरणम। इसको सही लिख लेते हैं एक बार, स्थानांतरणम, सही से यहां लिख लेते हैं स्थानांतरणम। ठीक है। पिता अस्तु अहम तव कृते गृहे एव गणिताध्यापकस्य करिष्यामि। ठीक है, मैं तुम्हारे लिए घर पर ही या घर में ही गणित अध्यापक की खाली स्थान करूंगा। अब हमारे पास में पद क्या है विद्यार्थियों, व्यवस्थाम, हम यहां पर लिख देंगे व्यवस्थाम, व्यवस्था करूंगा। रमेशः धन्यवादः, धन्यवादः। इस प्रकार से विद्यार्थियों हमारे पास में जो पद थे उन पदों को हमने यहाँ पर सही स्थान पर लिखने का प्रयास किया है। अब विद्यार्थियों हमने जो उत्तर प्रदान किया है वह उत्तर सम्यक रूप से है अथवा नहीं है, उसको हम जांच लेते हैं। देखिए विद्यार्थियों हमारे पास में इसका समाधानम है। पिता रमेशः तव अध्ययनम कथम प्रचलति, रमेश तुम्हारा अध्ययन किस प्रकार चल रहा है। रमेशः हे पितः अध्ययनम तु समीचीनं प्रचलति, हे पिता अध्ययन तो ठीक प्रकार से चल रहा है। पिता कोऽपि विषयः एतादृशः अस्ति यस्मिन् त्वं काठिन्यम अनुभवसि, कोई भी विषय ऐसा है जिसमें तुम कठिनता का अनुभव करते हो। रमेशः आम गणिते मम स्थिति सम्यक नास्ति, हाँ गणित में मेरी स्थिति ठीक नहीं है। यतो ही अस्माकं विद्यालये, क्योंकि हमारे विद्यालय में इदानीं गणितस्य अध्यापकः नास्ति, गणित का अध्यापक नहीं है। आगे है विद्यार्थियों, पिता त्वम पूर्वं तु माम अस्मिन् विषये न उक्तवान्, तुमने पहले तो इस विषय में मुझे नहीं कहा। रमेशः पूर्वं तु अध्यापक महोदय आसीत्, पहले तो अध्यापक महोदय थे, परम एक मासात् पूर्वमेव तस्य स्थानांतरणम अन्यत्र अभवत्। परंतु अध्यापक महोदय, इन्होंने कहा कि पूर्व में तो अध्यापक महोदय थे, परंतु एक महीने पूर्व ही उनका स्थानांतरण अन्यत्र हो गया। पिता अस्तु अहम तव कृते गृहे एव गणिताध्यापकस्य व्यवस्थां करिष्यामि। ठीक है, मैं तुम्हारे लिए घर में ही गणित के अध्यापक की व्यवस्था करूंगा। रमेशः धन्यवादः, धन्यवाद। इस प्रकार से विद्यार्थियों हमने एक संवाद को लिया और उस संवाद को हल करने का प्रयास किया है। अब विद्यार्थियों हम एक और संवाद लेते हैं और उसे हल करने का प्रयास करते हैं। देखिए आगे क्या है विद्यार्थियों, मंजूषायाः उपयुक्त पदानि गृहीत्वा गुरु शिष्ययोः मध्ये क्रीडायाः विषये संवादं पूरयत। मंजूषाया, मंजूषा से उपयुक्त पदों को ग्रहण करके गुरु और शिष्य के मध्य क्रीड़ा के विषय में संवाद को पूरा करो, ये हमारा प्रश्न है। अब विद्यार्थियों मंजूषा के अंतर्गत क्या क्या पद है, सर्वप्रथम हम उनको देखते हैं। देखिए क्या क्या पद है, अध्ययनम, क्रीडने, बहुलाभम, आवश्यकता, अधुना, करोसि, क्रीडांगणे और क्रीडायै, ये हमारे पद हैं। चलिए विद्यार्थियों अब हम संवाद की ओर अग्रसर होते हैं। देखिए हमारे पास में संवाद क्या है। सर्वप्रथम है अध्यापकः। अध्यापकः प्रवीण त्वम अत्र किम। आगे क्या है विद्यार्थियों, रिक्त स्थान। प्रवीण तुम यहाँ क्या। आगे क्या है विद्यार्थियों, रिक्त स्थान है। सर्वप्रथम हम ये यहाँ देखते हैं कि हमारे पास में क्या है विद्यार्थियों, त्वम है और त्वम हमारे पास में मध्यम पुरुष और एक वचन के अंतर्गत आता है। तो अब विद्यार्थियों हमारा जो उत्तर होगा, जो क्रिया होगी वह किसके अंतर्गत होगी, मध्यम पुरुष और एक वचन के अंतर्गत। तो यहाँ पर मध्यम पुरुष और एक वचन के लिए क्या है विद्यार्थियों, वहां पर है करोषि। ठीक है, हम यहाँ पर क्या लिख देंगे विद्यार्थियों, करोषि। उसी प्रकार अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं। आगे है प्रवीण, हे गुरु, हे गुरुजी, अहम किमपि न करोमि, मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूं। तो यहां पर क्या होगा, अभी, तो क्या लिखेंगे विद्यार्थियों, हम लिखेंगे अधुना। तो हे गुरु अहम अधुना किमपि न करोमि। उसी प्रकार से आगे चलते हैं। अध्यापकः तरहि गच्छ, तो जाओ, तव मित्राणि तत्र क्रीडन्ति, तुम्हारे मित्र वहां खेलते हैं। तो अब विद्यार्थियों कहाँ खेल रहे हैं वो, वह खेल रहे हैं विद्यार्थियों क्रीडांगणे। क्या लिखेंगे, क्रीडांगणे, अर्थात खेल के मैदान में, क्रीडांगणे। आगे है क्रीडन्ति तैः सह क्रीड, उनके साथ खेलो। आगे है विद्यार्थी प्रवीण, मम रुचि ही नास्ति, मेरी रुचि नहीं है। अब किस में रुचि नहीं है विद्यार्थियों, खेल में रुचि नहीं है, तो क्या लिखेंगे, क्रीडायै। क्या लिखेंगे, क्रीडायै, खेलने में रुचि नहीं है, अतः अहम न क्रीडामि, इसलिए मैं नहीं खेलूंगा। आगे बढ़ते हैं। आगे है विद्यार्थियों अध्यापकः स्वस्थ शरीरस्य स्वस्थ मनसः च कृते क्रीडायाः अस्माकं जीवने महती भवति। तो विद्यार्थियों यहाँ पर क्या लिखेंगे हम, भवति से पूर्व आवश्यकता, आवश्यकता।
आगे है प्रवीणः, यदि अहं क्रीडायां ध्यानं दास्यामि तर्हि मम बाधितं भविष्यति। यदि मैं क्रीड़ा में या खेलने में ध्यान देता हूं तो मेरा बाधित होगा। अब क्या बाधित होगा विद्यार्थियों? अध्ययन। तो हम क्या लिखेंगे यहां पर? अध्ययनम, अध्ययनम। ठीक है। अध्यापकः एतद् समीचीनं नास्ति, क्रीडायै स्वल्पसमयम् एव प्रयच्छ, अल्पसमयः अपि शरीराय प्रदास्यति। एतद् समीचीनं समीचीनं नास्ति, यह ठीक नहीं है। क्रीड़ा के लिए थोड़ा सा समय ही देवो, अल्प समय भी शरीर के लिए क्या देता है विद्यार्थियों? प्रदास्यति। तो क्या देता है? बहुलाभम, बहुत लाभ देता है, बहुलाभम। आगे की ओर बढ़ते हैं। देखिए बाढ़म श्रीमान, ठीक है श्रीमान, इतः आरभ्य, यहां से ही या अभी से ही आरंभ करके, अहम किंचित समय, मैं कुछ समय अपि दास्यामि देऊंगा। किसमें देऊंगा विद्यार्थियों? क्रीडने, खेलने में, क्रीडने। इस प्रकार से विद्यार्थियों यह हमारा जो संवाद है उस संवाद के प्रत्युत्तर है। अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं। देखिए आगे क्या क्या है विद्यार्थियों, इसका समाधान है। इसको समाधान को पुनः हम एक बार देखते हैं। देखिए अध्यापकः प्रवीण त्वम अत्र किम करोषि? प्रवीण हे गुरो अहम अधुना किमपि न करोमि। अध्यापक तर्हि गच्छ, तव मित्राणि तत्र क्रीडाङ्गणे क्रीडन्ति, तैः सह क्रीड। प्रवीणः मम क्रीडायै रुचिः नास्ति, अतः अहं न क्रीडामि। अध्यापकः स्वस्थ शरीरस्य स्वस्थ मनसः च कृते क्रीडायाः अस्माकं जीवने महती आवश्यकता भवति। प्रवीणः यदि अहं क्रीडायां ध्यानं दास्यामि तर्हि मम अध्ययनं बाधितं भविष्यति। अध्यापकः एतद् समीचीनं नास्ति, क्रीडायै स्वल्पसमय एव प्रयच्छ, अल्पसमयः अपि शरीराय बहुलाभं प्रदास्यति। प्रवीणः बाढं श्रीमन्, इतः आरभ्य अहं किंचित समयं क्रीडने अपि दास्यामि। इस प्रकार से विद्यार्थियों जो हमारा संवाद था उस संवाद को हमने प्रत्युत्तर प्रदान किया है। अब विद्यार्थियों हम एक और उदाहरण की ओर अग्रसर होते हैं और उसको जानने का प्रयास करते हैं। देखिए आगे क्या है विद्यार्थियों, मंजूषायां प्रदत्त शब्दानां सहायतया माता पुत्रयोः मध्ये वार्तालापं पूरयतु। मंजूषा में दिए गए शब्दों की सहायता से माता और पुत्र के मध्य जो वार्तालाप है उसको पूर्ण करो, यह हमारा प्रश्न है। अब विद्यार्थियों मंजूषा के अंतर्गत क्या क्या पद है देखिए, वस्तूनि, आपणम, सायंकाले, विद्यालयस्य, मातुलः, भोजनम और त्वम, ये हमारे पद हैं। चलिए विद्यार्थियों, इन पदों को लेकर चलते हैं और जो संवाद है उसको पूर्ण करने का प्रयास करते हैं। देखिए हमारे पास में पद हैं वस्तूनि, आपणम, सायंकाले, विद्यालयस्य, मातुलः, भोजनम और त्वम। आगे है विद्यार्थियों हमारे पास में संवाद है माता और पुत्र के मध्य। माता राघव किम करोषि, राघव क्या कर रहे हो? तो क्या लिखेंगे विद्यार्थियों सर्वप्रथम त्वम, तुम क्या कर रहे हो। क्योंकि विद्यार्थियों हमारा जो पद है वह क्या है विद्यार्थियों, मध्यम पुरुष और एक वचन का। क्रिया क्या है मध्यम पुरुष एक वचन की, तो हम पद के लिखेंगे त्वम। इस प्रकार से विद्यार्थियों हम इसको पूर्ण कर देते हैं। त्वम राघव त्वम किम करोषि, राघवः अहम मम गृह कार्यम करोमि, मैं मेरा गृह कार्य कर रहा हूं। अब विद्यार्थियों किसका गृह कार्य है, तो विद्यालयस्य, हम क्या लिखेंगे मम विद्यालयस्य, मैं मेरे विद्यालय का गृह कार्य कर रहा हूं। माता पुत्र गृह कार्यानंतरम गत्वा ततः दुग्धम शाक फलानि च आनय। पुत्र गृह कार्य के उपरांत या गृह कार्य के बाद जाकर के वहां से दूध, फल और सब्जियां लाओ। अब कहां से विद्यार्थियों, वह कह रही है आपणम, अर्थात बाजार से। आपणम। राघवः अहम पुस्तकं क्रेतुम आपणं गमिष्यामि तदा दुग्धं शाकफलानि च आनेष्यामि। मैं पुस्तक खरीदने के लिए बाजार जाऊंगा तब दूध, फल, दूध, सब्जी और फल लाऊंगा। अब विद्यार्थियों का पुस्तक खरीदने के लिए किस समय जाएगा, तो हाँ समय के विषय में हमारे पास में यहाँ क्या है, सायंकाले। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, सायंकाले। ठीक है, अब आगे की ओर बढ़ते हैं। देखिए माता सायंकाले न त्वं तो पूर्वमेव गत्वा। अब यहाँ पर हम यदि अगर आगे की पंक्ति को पहले से अध्ययन करते हैं तो हमें उत्तर पता चल जाएगा कि वह कहाँ किस समय जाएगा। तो यहाँ पर दिया हुआ है सायंकाले, तो सायंकाले न, सायंकाल नहीं, तुम तो पूर्वमेव गत्वा नहीं, तुम तो पहले ही जाकर आओ। राघव शीघ्रम किमर्थम, शीघ्रता किस लिए, माता अद्य तव आगमिष्यति, आज तुम्हारे आएंगे। अब वहां पर रिश्ते की बात है, तो रिश्ते के विषय में हमारे पास में यहाँ पर क्या पद है विद्यार्थियों, मातुल है। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, मातुलः मामा आगमिष्यति आएंगे, अतः समयात् पूर्वमेव पक्ष्यामि, अतः समय से पूर्व ही पकाऊंगी। अब क्या पकाएगी विद्यार्थियों, तो भोजनम, भोजनम। राघव मातुलः आगमिष्यति चेत, मामा आएंगे तो अहम इदानीम एव गत्वा क्रीत्वा आ आगच्छामि। तो क्या है विद्यार्थियों, मामा आएंगे तो मैं अभी ही जाकर खरीद कर आऊंगा। क्या खरीद कर आएगा विद्यार्थियों वहां पर, वस्तूनि, वस्तुएं। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पर, वस्तूनि।
ठीक है विद्यार्थियों, हमने जो हमारा अनुच्छेद है, जो हमारा संवाद है, उसको हमने यहाँ पर पूर्ण किया है। चलिए इसको पुनः समाधान के अंतर्गत देखते हैं। समाधानम माता राघवः त्वं किं करोषि? अहं मम विद्यालयस्य गृहकार्यं करोमि। अब विद्यार्थियों उसके उपरांत है पुत्र गृहकार्यानन्तरम् आपणं गत्वा ततः दुग्धं शाकफलानि च आनय। राघवः अहं सायंकाले पुस्तकं क्रेतुम् आपणं गमिष्यामि, तदा दुग्धं शाकफलानि च आनिष्यामि। आगे है माता सायंकाले न, त्वं तु पूर्वमेव गत्वा आनय। राघवः शीघ्रं किमर्थं? माता अद्य तव मातुलः आगमिष्यति, अतः भोजनं समयात् पूर्वमेव पक्ष्यामि। राघवः मातुलः आगमिष्यामि चेत् अहम् इदानीम् एव गत्वा वस्तूनि क्रीत्वा आगच्छामि। मातुलः आगमिष्यति चेत् मामा आएंगे तो मैं अभी ही जाकर वस्तुओं को खरीद कर आता हूँ। इस प्रकार से विद्यार्थी जो हमारा संवाद था, उस संवाद में वहाँ पर हमें मंजूषा दी हुई है। मंजूषा के अंतर्गत कुछ पद हैं, उन पदों को हमने वहाँ से चुना और जो संवाद है उसको हमने पूर्ण किया है। इसी प्रकार से विद्यार्थी परीक्षा के अंतर्गत जो प्रश्न पत्र है उस प्रश्न पत्र के अंतर्गत इसी प्रकार से संवाद दिए हुए होंगे। हमें संवाद को सम्यक और भलीभांति से अध्ययन करना है और जो मंजूषा में दिए गए पद हैं उन पदों से वहां पर पूर्ति करनी है। अब विद्यार्थियों हम मिलते हैं एक नवीन विषय के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।